नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं हूँ आपका भाई, आपका दोस्त संतोष। स्वागत है आपके अपने चैनल इंडियन फार्मर में। तो किसान भाई आज की कुछ बात ऐसी है, हमारे दोस्त है, उनका जो है ये तोरई का खेत है, बहुत ही बड़ा इन्होंने जो है लगभग डेढ़ दो डेढ़ दो एकड़ का जो है तोरई का खेत है, इन्होंने जो है आ, मतलब लगाया हुआ है। अभी जो है हार्वेस्टिंग पे फ़सल है, ये देख सकते हैं तोरई आपको दिख रही है। इसको अपने भारत में जो है ननुआ भी कहते हैं, मैंने देखा। उसके बाद इसको जो है दोड़का भी कहते हैं कहीं पे। तो आपके एरिया में इसको क्या कहते हैं मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट में बताइए, ताकि मुझे पता चले आपके यहाँ जो है इस तोरई को जो है क्या कहते हैं। तो उसके बाद किसान भाई, ये जो तोरई अपने खाने में इसको लोग बहुत पसंद करते हैं, मार्केट में भी अच्छा है, लोकल मार्केट में चलता है। उसके बाद ये जो है पथरी के लिए भी ये मतलब रामबाण है, अच्छा उपाय है उपाय है। इसको खाने से पथरी में मतलब पथरी नहीं होती। तो किसान भाइयों मतलब मैं आपको आज बताना चाहूँगा कि जो है तुरई फ़सल कैसे करते हैं। तुरई फ़सल करने से पहले इसमें क्या करना चाहिए, बेड कैसे तैयार करना चाहिए, पानी कैसा होना चाहिए, हवामान कैसे होना चाहिए, कौन से वैरायटी का चुनाव करें, कैसे करें, तो पूरी जानकारी मैं आज आपको दूँगा। ये वीडियो जो है पूरा एंड तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों देखिए, तुरई खेत तुरई की खेती करने से पहले क्या करें, ज़मीन देखिए कैसे होनी चाहिए। तो किसान भाइयों तुरई के खेत में जो है ज़मीन कैसे भी चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। बस थोड़ा सा ये देखिए कि मतलब ठंडी के इलाके में दिक्कत करती है ये, पहाड़ी में दिक्कत करती है, जहाँ पे बारिश होती है वहाँ दिक्कत करती है। क्यों दिक्कत करती है? इसकी पत्ती मतलब मतलब छोटी पतली होती है, नाजुक होती है, इसमें जो है अटैक जल्दी हो जाता है, डिसीज का हुआ, कीड़ों का हुआ, तो इसमें अटैक जल्दी हो जाता है। पानी की वजह से इसमें जो है ब्लाइट आता है। तो इसी वजह से ये जो है ज़्यादातर इसको मैदानी इलाके में करने में ज़्यादा इसको पसंद करते हैं। जैसे मध्य प्रदेश हुआ, उत्तर प्रदेश हुआ, ऐसे इलाके में ये जो है तुरई ज़्यादा होती है। इसका मार्केटिंग भी लोकल में जो है आसानी से हो जाता है। अब उसके बाद मिट्टी की तो बात होगी, कैसे भी चल जाएगी। उसके बाद जो है इसके लिए हवामान सही सीज़न क्या होना चाहिए। देखिए इसका जो है सही सीज़न जो है जुलाई के बाद आप दिसंबर जनवरी तक इसको कभी भी लगा सकते हैं। उसके बाद हवामान इसको जो है ज़्यादा ठंड ये पसंद नहीं करता, थोड़ा पहले भी लगाएँगे कोई दिक्कत नहीं है। मतलब जून से लेके अक्टूबर नवंबर तक बस, उससे ज़्यादा दिसंबर जनवरी में ठंडी ज़्यादा रहती है मेरे हिसाब से। इसके बाद जो है किसान भाई, इसमें जो है टेम्परेचर टेम्परेचर 25 से 30 लेके इसमें टेम्परेचर सही है। जब इसमें सीडलिंग आप लोग बीज लगाते हैं तो उसका अंकुरण होने के लिए ज़्यादा टेम्परेचर नहीं रहनी चाहिए, कम भी नहीं रहनी चाहिए। ज़मीन में जो है नमी बनी रहनी चाहिए। नमी अगर बनी रहेगी तो आपका अच्छा अंकुरण होगा, अच्छा होगा, अच्छा उगेगा। उसके बाद ये ज़मीन आप देख सकते हैं, ये ज़मीन का जो है पीएच लेवल क्या रहना चाहिए, इस ज़मीन का पीएच लेवल रहना चाहिए साधारण आपका पाँच से लेके सात तक रहना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आसानी से पाँच से लेके सात तक चल जाएगा। और पानी इसको जो है कैसा भी चल जाता है, अगर टीडीएस कम ज़्यादा हो कोई दिक्कत नहीं, इसको जो है चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
अब बात आती है वैरायटी की। इस जो है तोरई की जो है वैरायटी की बात आती है। कौन से वैरायटी का चुनाव करें, कैसे करें? तो देखिए अपने इंडिया में जो है काफ़ी सारी वैरायटी है। अपनी वैरायटी मतलब देखिए कोयम्बतूर है, पूसा है, पीकेएम है, सिजेंटा की कोई कुछ वैरायटी है। तो वैरायटी काफ़ी सारी है। आपके एरिया में किस वैरायटी का यील्ड आता है, ये आप जानने की कोशिश कीजिए। आपको कहीं इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है तो किसान भाइयों, मैं किसान कॉल सेंटर का जो है नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, उस पर आप कॉल करके वहाँ उस उनको जो है पूछ सकते हैं। नई नई वैरायटीज़ कुछ अपग्रेड होती है, नई नई तैयार होती है अपने कृषि विकास संधान केंद्र में, वहाँ से उनसे जानकारी लेके आप वैरायटी चूज़ कर सकते हैं। अब वैरायटी चूज़ करने के बाद आप जब मार्केट से उसका जो है बीज लाते हैं तो उस बीज को जो है कैसे लगाना है, उसको सीड ट्रीटमेंट कैसे करना है, मैं आपको बताता हूँ। आगे चल के मैं आपको डिसीज़ के बारे में बताऊँगा, ये वीडियो जो है कंटिन्यू आगे आप देखते रहिए। तो सीड कैसे उसको लगाना है, आप जब सीड मार्केट से लाते हैं तो उसको जो है जर्मिनेटर एक दवा आती है उसको, या तो आप मैनकोजेब आता है, उसको आप लेके उस दवा में जो है पानी मिला के आप सात आठ घंटा अगर उस बीज को भिगो देंगे तो जो फूल जाता है, फूल जाने के बाद उसको सुखा के फिर से आप लगा सकते हैं उसको। जब पहले कोई भी आप मार्केट से बीज लाते हैं तो उसको थोड़ा पहले ट्राई कीजिए, चार छः बीज लेके, वो उगता है कि नहीं, कोई दिक्कत है, खराब भी लौट आता है तो उसको चेक कर लीजिए। अब बीज जो है लगाना कैसे है, तो थोड़ा लगाने से पहले मैं बताता हूँ, ये बेड प्रिपरेशन करना है। बेड प्रिपरेशन पाँच फीट के अंतर से छोड़ के बेड प्रिपरेशन करना है इसको। बेड नहीं करेंगे तब भी चल जाएगा, प्लेन पे ही अच्छे से आ जाता है। बेड प्रिपरेशन में बेसल डोज जो है अपना कंपोस्ट खाद हुआ, गोबर खाद हुआ, एनपीके में अपना रासायनिक हुआ, सब खाद डाल के इसको मेंटेन आप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें जो है आप ये देख सकते हैं हाइट भी इन्होंने ली गई है। इसके बाद ये मल्चिंग, आप अगर आपके पास खरपतवार नियंत्रण के लिए मतलब खर्चा कम करना है तो आप ये मल्चिंग 20-25 माइक्रॉन का मल्चिंग जो है बिछा के इस पे जो है खरपतवार का नियंत्रण अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद अंदर ड्रिप बिछा दीजिए, सबसे बेस्ट अच्छी यील्ड के लिए, अच्छे प्रोडक्शन के लिए आप ड्रिप बिछाएंगे, आप ड्रिप से जो है फर्टिगेशन अच्छा कर सकते हैं। इसको ड्रिप नहीं है तो पानी के लिए दिक्कत हो जाएगी आपको, पानी छोड़ने के लिए। ज़मीन से सिंचाई करेंगे तो ये मतलब डिसीज से जो है जल्दी जल्दी ये जो है ख़राब हो जाएगा। अब इसका सीड्स कैसे लगाना है, तो किसान भाइयों इसमें जो है तोरई की नर्सरी करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा सीड लगा दीजिए। तीस तीस सेंटीमीटर पे एक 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 सीड लगा दीजिए। उसके बाद इधर दूसरी रो में भी लगा सकते हैं, जिगजैग इसको लगा सकते हैं। आप एक हेक्टर में लगभग लगभग डेढ़ किलो जो है बीज आप लेके इसको है डेढ़ किलो बीज एक हेक्टर में लगता है, तो डबल लाइन इसमें लगा सकते हैं। इन्होंने देख सकते हैं इन्होंने क्या किया है, इनके पहले कुछ फसल इसमें निकल निक, निकाली गई है, तो इन्होंने क्या किया है एक साइड में एक ही साइड में एक एक होल में जो है डेढ़ डेढ़ फीट पे जो है लगा दिया है। लगाने के बाद अब मैं आपको किसान भाई बताऊँ, लगाने के बाद जब बीज का अंकुरन हो जाता है तो उसमें जो है फर्टिगेशन क्या करना है, अपने एनपीके की ग्रेड हुई जैसे कि उन्नीस उन्नीस हुई, बारह इकसठ हुई, तेरह जीरो पैंतालीस हुई, ये उसमें छोड़नी है। ह्यूमिक एसिड हुआ, उसके बाद जाइम हुआ, इसको जो है छोड़ना है, पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है, बैक्टीरिया छोड़ना है। तो फर्टिगेशन पे थोड़ा सा ध्यान देना है स्टार्ट के बीस पच्चीस दिन, उसके बाद थोड़ा सा कम करेंगे तो भी दिक्कत नहीं, वो नेचुरली ग्रोथ होता रहेगा। आप देखिए जिस हिसाब से पौधा है उस हिसाब से खाद देंगे तो वो अच्छा अपटेक करेगा, अच्छी उसकी ग्रोथ होगी।
अब उसके बाद क्या है, पच्चीस दिन पे लगभग इसकी बंधाई करनी पड़ती है। तो बंधाई काफ़ी सारे टाइप होती है, ऐसे घर की तरह उसको ऊपर से तार से बांधा जाता है पूरा खेत, या तो ये देख सकते हैं या यहाँ पे डंडी बाँस के द्वारा बंधाई की है। हमारा एक शिमला मिर्च का बंधाई का वीडियो है किसान भाइयों, वो भी आप देख सकते हैं, मैं आई बटन पे डाल दे रहा हूँ, उसमें जाके देख सकते हैं ये डंडी कैसे बांधी है, तार कैसे बांधी है उस बंधाई, उसी टाइप से शिमला मिर्च टाइप से डंडी तार बाँध सकते हैं और उसमें जो है रस्सी से ये देख सकते हैं, सुतली से इन्होंने जो है उठा के इसमें बाँध दिया है, ये सीधा घूम गया है तार के ऊपर। तो ये बंधाई आप नहीं करेंगे तो दिक्कतें आ सकती है, ज़मीन पे रहेगा तो इस इतना तोरई पे जो है शाइनिंग नहीं आएगी, इतनी लंबी तोरई की नहीं पड़ेगी, खराब हो जाएगी। देख सकते हैं डेढ़ दो फीट की तोरई हो गई है, शाइनिंग भी अच्छा है, मार्केट में इसी तरीके का माल चलता है। ज़्यादा मोटी हार्ड हो जाएगी तो पुराना पुराना लोग खाने में भी नहीं पसंद करते, तो ऐसी रहनी चाहिए, इस टाइप की रहनी चाहिए। ये देख सकते हैं आप। अब इसकी बात आती है हमारी सीडलिंग की हो गई, फर्टिगेशन की हो गई। अब जो बात है इसमें डिसीज़ की, रोग की, इसमें रोग क्या आते हैं, इसमें डिसीज आते हैं जैसे कि ये देख सकते हैं, ये ब्लाइट आता है, इसमें करपा इसको कहते हैं, ये देख सकते हैं पीछे से ये ऐसे लगता है, ये फिलहाल तो जल गया है यहाँ पे। उसके बाद ये लीफ माइनर है यहाँ पे, ये देख सकते हैं। तो डिसीज इसमें ज़्यादातर करफा, लीफ माइनर, उसके बाद सफ़ेद मक्खी, तो इस टाइप के इसमें जो है मतलब कीड़ा आते हैं। तो इसको नियंत्रण करने के लिए आज आप जो है गौमूत्र का यूज़ कर सकते हैं, नीम का काढ़ा का यूज़ कर सकते हैं। मैं आगे चल के आपको उसके बारे में भी बताऊंगा, आपको नीम का काढ़ा कैसे बनाना है, गौमूत्र किस हिसाब से यूज़ करना है, इसको स्प्रे कर सकते हैं। आप केमिकल में काफ़ी सारे दवाइयाँ मार्केट में आपको जो है मिलती है, अलट पलट के आप स्प्रे कर सकते हैं, आसानी से इसमें जो है रोकथाम का नियंत्रण जो है कर सकते हैं। अपना बेसिक जो है मतलब इस पर मैनकोजेब हुआ, कार्बन डिजम हुआ, इसके बाद क्लोरोथेनिलिन हुआ, और ऊपर से इंसेक्टिसाइड से डाइक्लोरस हुआ, इसको स्प्रे करके आप कंट्रोल कर सकते हैं। काफ़ी सा इनके मतलब पत्ती काफ़ी हेल्दी है, नीचे से थोड़ा सा पकड़े हुए है डिसीज, लेकिन ऊपर की पत्ती एकदम फ्रेश है, देख सकते हैं। फूल भी अच्छा ही यहाँ पे लगा हुआ लग रहा है, सेटिंग भी माल का अच्छा हो रहा है। अगर इसके जो डिसीज के बाद अगर इसकी यील्ड की अगर बात करें तो लगभग एक एकड़ में जो है बीस पच्चीस टन तक इसका माल निकलता है। देखिए आपके एरिया वाइज, आपके मतलब टेम्परेचर, हवामान, वैरायटी कौन सी है, उस हिसाब से माल निकलता है। कहीं पे ज़्यादा निकलता है, कहीं पे कम निकलता है। लेकिन हम लोग, आप लोग जैसे कि इस हिसाब से अगर करेंगे, मतलब इस नियोजन से अगर करेंगे, इस हिसाब से बंधाई करेंगे, फर्टिगेशन करेंगे, तो अच्छा मतलब यील्ड इसमें निकलता है। मार्केटिंग आप लोकल में कर सकते हैं, इसका नेनुआ का, तोरई का हुआ, मतलब इसका मार्केट जो है मतलब करने की दिक्कत नहीं है। अगर आपको अच्छा मार्केट इसको करना है तो इसको आप पहाड़ी इलाकों में अगर भेज के मार्केटिंग करेंगे तो बहुत अच्छा मार्केटिंग होगा, क्योंकि पहाड़ी इलाकों में ये आता नहीं है जल्दी, तो वहाँ पे भेज के इसका मार्केटिंग अच्छा कर सकते हैं। तो दोस्तों आप ये बताइए, आपके यहाँ इस तोरई का जो है क्या रेट चल रहा है कमेंट में ज़रूर बताइए। हमारे यहाँ जो है पंद्रह बीस रुपए किलो चल रहा है। आप मुझे कमेंट में बताइए क्योंकि और किसान भाइयों को जो है पता चले कि हाँ इस इलाके में ये रेट चल रहा है, डिस्कसिंग हो वहाँ पे। किसान भाइयों को भी जानकारी उसके बारे में मिले, थोड़ा सा ध्यान देंगे वहाँ पे। तो किसान भाइयों, इसके अगर लाइफ साइकिल की बात करें, जब ये लगाने के बाद 20-25 दिन की हो जाती है, बंधाई के बाद इसका हार्वेस्टिंग जब चालू हो जाता है, उसके बाद ये 120 से 150 दिन तक लगभग ये वैरायटी चलती है। थोड़ा सा आपके ऊपर भी डिपेंड रहता है, आप उसके ऊपर जो है कितना ध्यान देते हैं, कितना केयरफुली स्प्रे करते हैं, कितना केयरफुली उसका प्रैक्टिस करते हैं मतलब मेहनत करते हैं उसमें तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा डिपेंड रहता है यील्ड कितना निकालते हैं। पूरा टोटली आपके ऊपर डिपेंड है कितना कैसे क्या करना है। तो किसान भाइयों, आपको ये वीडियो कैसे लगा प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए। वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और धन्यवाद, जय जवान, जय किसान।